बीस पार रोज गुजर गया, जुल्म का सिल्सिला थम ना सका, हरान बरबरियत की नई दास्तान कश्मीरियों का अजन फिर भी जवान, लिहत्ते अवाम भार्ती पाबंदियां रोंद कर सड़कों पर आ गए जगा जगा मुसाहिरे, आज़ादी आज़ादी के फलक शगाफ नारे मखबूजा कश्मीर की सुरत हाल पर मुकमल नजर है, पाक फौज मश्रकी महास पर किसी भी खत्रे का मुकाबला करने के लिए तैयार, जारहियत का मुँ तोड जवाब देंगे आर्मी चीफ ज़नरल कमर जावेद बाजवा का फौरमेशन हेटकौर्टर्स गिलगत में खिताब, अफसरों और जवानों के बलंद मुराल की तारीफ, सिपासालार की यादगारे शहदा पर भी हाज़री मेरी उनसे अभी टेलेफोन पर गुफदकू हुई है, मैंने बिलकुल उनका बर्मला शुक्री अदा किया, जिस अंदाज में उनने स्टेक्पन्ट दिया मेहते कश्मीरियों पर सिंदगी चीरन, पुरन मुसाहरीन पर बराहरा स्पारिंग तालिट गंस का इस्तेमाल, मक्बुजवादी में बड़ा अल्मिया जनम ले रहा है, अक्वाह में मुतहिदा फौरी गदामात उठाए, इंसानी हुकू कमेशनर को कश्मीर भिचवाए, वजीर खाजा शाह में मुत कुरेशी का आलमी अदारे के सरबरा से राफ़ता, सुरतिहार से आगाह कर दिया, एंतोनियो गोत्रेस का इसारे प्रश्वीश, तनासे के हल के लिए किरदार जारी रखने कास्मी। अपने ही लोगों के साथ, जो उनके अपने हैं, उनसे क्या सलूक बरत रहे हैं, वो अपनों के साथ बैठने के लिए तैयार नहीं हैं, वो हमारे साथ कहां बैठेंगे, और पाकिस्तानियों का खच्चा के पुलवामा जैसा नाटक रचाने के लिए वो तैयारी कर रहे हैं बूदी सरकार अपने स्यासतदानों के साथ बैठने को तैयार नहीं हमारे साथ कैसे बैठेगी भारत के रादे बेनकाब खुलवामा जैसा नाटक रचानी की तैयारी हो रही है शाह महमूद खुरेशी की प्रेस कॉंटर इसी हफ़ते इंशालला वजीर आजम पाकिस्तान कौम से खताब करेंगे और इसी हफ़ते कश्मीरियों के साथ कौम यग जाओ के एक दिन जो है स्पैसिफिक टाइम पे स्पैसिफिक एजड़ने पे वो मनाएगी मेहते कश्मीरियों से एक चहती का दिन मनाने का ऐलान वजीर आजम अखले हफ़ते कौम से खताब करेंगे पूरी कौम भारती मजालिम के खिलाफ सराप एहते जाज है फिर्दास आशिकावान मकूल जवादी में खुंडा राज हेलकार जिसे चाहते हैं घर से उठा लाते हैं रौड और पाइप से तशद्द का निशाना बनाते हैं जबरदस्ती नारे भी लगपाते हैं मकूल जवादी का दारा करने वाली भारती सहाथी सौमया शंकर अपनी ही सरकार पर वरस पड़ी पॉर्रन पॉलिसी मैगजीन में होश्ट रुबा अर्टिकल आलमी एवानों में भी कश्मीरियों की आवाज, निव यॉर्क में अक्वाम मुतहिदा हैड़कौर्टर्स के बाहर एहतिजाज, राजा फारुक हैदर और सिक कम्यूनिटी भी शरी, मूदी के खिलाफ नारे मजलूम कश्मीरियों से इजहारियत चहती, जर्मन शहरी भी सड़कों पर निकलाए, मार्च ने सेंकड़ो अफ़राग के शरकत मकबुसावादी के लिए नारे तहिदा की करारदादों की किलाफ वर्जी पर आवाज उठाने काज, पाकिस्तानी निजात, बरतानवी बॉक्सर दोरे में तावन पर डीजी आईएस पियार के शुक्रादादा की किलाफ नारे गुजरात के किसाई से कहता हूँ, के अगर तौम जुम्हूरी हो, अगर अब तौम जुम्हूरी हुकम्रान हो, तो कर्फ्यू अठाओ, राइश अमारी करो, तुम्हे पता चलेगा के किश्मीरी अवाम का राइए क्या है, तूम तुम जितनी ताकत इस्तेमाल करोगे, कु अज़ात का कस्दाई कश्मीरियों का भी गातिल मुदी चम्हूरी हुक्मरान है तो करके उठा कर रेफरेंडम कराए पता चल जाएगा कश्मीरी क्या चाहते हैं बिलावल गुतो का गिल गित बल्पिस्तान के लाके खबलों में खिताब हुकूमत पर फी तनकी सिंद और बल्पिस्तान के लिए एलेक्शन कमिशन अरकान की तकर्री आईन के मताबिक की गई हुकूमत टट गई हुकूमत और उपोजेशन में इतफाक ना होने पर सद्र ममलिकत ने आईनी अख्तियार इस्तेमाल किया आजम सुवाती ने आउपोजेशन का इतराज मुस्तरत तर दिया पैसल वाड़ा जो नाम है चीफ पप्लिसिटी हासिल करने के लिए बेयानाद देगा तो हमारा कोलिशन कैसे चल सकता है अगर आप इस फैडल मिनिस्टर को कंट्रोल नहीं कर सकते तो फिर हम भी कुछ सोचेंगे कि हम आप से फिर अलैदा हों मैं डिरेक्ली इमरान खान साब से कहूंगा कि इनको लगाम डाली जाए मेर करा चीफ पैसल वाड़ा के बयानात पर सीखपा विफा की वजीर को रोकने का मतालिवा इमरान खान एंकिन की हमायत से वजीर आजम बने रास्ते अलब ही हो सकते हैं वजीर मख्दर का इंतबा वजीर आजम की जेर सदारत अजलास जदीद तरीन इंजिनिरिंग युनिवरसिटी के क्याम पर पेश्रफ्ट का जाइजा इमरान खान को मुक्तलिफ इकदामात पर ब्रीफिंग पंदरा युनिवरसिटी को बेहतरीन जामियात का दर्जा देने की तजवीज मंजूर इमरान खान से मौाशी टीम की भी मुलाकात सेहत की मैयारी सहूलियात की पराहमी अवलीन तरजी सेहत कार्ट का दारेकार सरकारी मुलास्मी तक बढ़ाया जाएगा वजीर आला उसमान बुस्तार का सहीवाल में तकरीब से खिताब हेड सुलिमान की परसलावी सुरत हाल का फजाई चाहिजा दरिया सतलुज में सेलाव गंडा सिंग के मकाम पर साथ हजार क्यूसिक का इखराज पानी की सता उननिस फिट तक पहुँच गई कई दीहाद दुबारा जेरिया रापता सड़कें बंग हेड इसलाम पर भी बहाओ में इजाफा कायरों के कारुबार के नाम पर अवान से लूट मार पर चेर्में नाप का नोटिस बीजी नाप कराची को एंकर मुरी दबास कतल केस के मुल्जिन के खिलाफ इंकौाइरी की हिदायत अरू सूफी शायर बाबा बुले शाह का दो सौबा सथमा और्स पसूर में तक्रीबात जारी सेक्यूरिटी के सख्त इंतिजामाद प्रिकेटर इमार पसीम का पाकिस्तानी नयाद बरतामी लड़की सामिया शपाक सेनेका तैसल मस्चित में सादा तक्रीब सिर्फ एहले खाना के शर्कत 26 अगस्त को दावत इवलीमा और उमान की अलामत मुसाहमत का इस्तियारा वो एहमत परास हमारा नाम वर शायर को दुनिया से विच्वे 11 बरस भी कए बेमिसल कलाम आज भी सबान सदिया असलाम वालेकुम दुनिया नियूस के साथ मैं हूँ आमना सचार मैं हूँ वैदुल्ला सिद्धी की हेडलाइन जान चुके हैं बुलिटन का बाकाइदा आगास करते हैं कश्मीर की सुरतहाल पर बात करके वजीर खारजा शाह महमुद कुरेशी ने एक बार फिर अकवाम मुतहिदा के सेकेटरी जनरल को फोन करके मकबूजा कश्मीर की सुरतहाल से आगाह किया है यूएन सेकेटरी जनरल ने कहा कि वो पैरस में हैं और भारती वजीर आजम से बात करेंगे मसले कश्मीर के हल के लिए अपना करदार चारी रखूंगा महमद इमरान के रिपोर्ट देखिए मकबूजा कश्मीर में इनसानी हकोक की संगीन खिलाब वर्जियों भारत की जानब से जाली आपरेशन के खचाथ से आगाह किया तनाज़े का पुरामन हल के लिए करदार अदा करता रहूंगा अकवाम में मतहिदा सेक्टरी जनरल की यकीन दिहानी वजीर खारजा की सेक्टरी जनरल को खिते के दोरे की दावत इस खिते के हालात इस बात का तकाज़ा करते हैं कि अगर कोई गुन जाइश निकल सके तो उन्हें यहां विजिट करना चाहे मैं दावत देता अजाब कश्मीर के लोग और शेहरी मुनतजर होंगे उनके वो जहां जाना चाहें जिस से मिलना चाहें हम फिसलिटेट करने के लिए तैयार है जब दुनिया पर एक तारीकी चाही हुई है हकाइक चुपाए जा रहे है हकाइक तोड मौरोड कर पेश किये जा रहे है उन्हें खुद वहां जाने का मतालबा करना चाहिए ताकि वो खुद जाके सुरतेहाल को देखे और देखकर दुनिया को आगाह करे इसलामबाद में प्रेस कानफरस करते हुए वजीर खारजा ने कहा कि हम मसाइल बाद चीच से हल करना चाहते हैं लेकिन राहूल गांधी के सिरी नगर एरपोर्ट पर गरिफतारी मूधी सरकार के अजाइम की अकासी करती है आज जो फैशिस्ट आटिचूड है इस मूधी सरकार का उसका अमली मुझाहरा लोगों ने सिरी नगर एरपोर्ट पर देखा राहूल गांधी जो के लोकसवाग के मेंबर हैं वो जाते हैं सूरत इहाल को असेस करने के लिए और खौाइश करते हैं कि कश्मीरी क्यादत से मिलें एरपोर्ट पे उन्हें गिरिफ़तार कर लिया जाता है और अगले जहाज में उनको वापस दिल्ली मुन्तकिल कर दिया जाता है भारती वजिर आजम के दोराय मतहदा अरब अमाराद के सवाल पर वजीर खारजा शां महमूद कोरेशी ने कहा कि मतहदा अरब अमाराद के साथ हमारे करीवी तालुकात हैं लेकिन इन کے दूसरे मुमाल्ग के साथ तालुकात पर कदगन नहीं लगा सकते आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा ने कहा है कि मकबूजा कश्मीर की सुरतिहाल के पेशे नजर मश्रकी महास पर किसी भी खत्रे का मुकाबला करने के लिए तैयार है अफ़ाज पाकिस्तान की तैयारियां और पेशावराना महारत काबले तारीफ है महामद इमरान की रिपोर्ट दुनिया के बलंद तरीन महाज़ जंग पर पाक फोच के जवानों का होसला बलंद और पेशावराना महारत काबले सिताईश है आर्मी चीफ ने यादगारे शोहदा पर भी हाजरी दी फातेखवानी की और फूर्चडाएं भारती सहाफी ने पुलवामा में जारी इन्सानी हुकूक की पामाली के बत्तरीन वाकियात बेनकाब कर दी है फॉर्ण पॉलिसी मैगजीन में लिखे गए आर्टिकल में मूदी सरकार के मजालिम की तफसील बयान कर दी पुलवामा में बरबरियत की नई दास्तान सामने आ गई भारती सहाफी ने अपनी ही सरकार की अस्कियत दिखा दी घुंडागर्दियाम एहलेकार जिसको चाहें घर से उठालाते हैं रॉड और पाइप से तशद्द का निशाना बनाते हैं भारत की हमायत में जबरदस्ती नारे भी लगवाते हैं सोमिया शंकर ने मकभूजावादी का दोरा किया जो कुछ देखा सब लिख दिया पॉरन पॉलिसी मैगजिन में शाया आर्टिकल के मताबेक नौचवानों को खसीट कर लाना मामूल बरबरियत का निशाना बनाना भी मामूल एक कलमा गो कश्मीरी को जमीन चाटने पर मचपूर कर दिया गया भारती सहाफी के मताबेक कश्मीरियों की नसल कुछी जारी फिर भी हौसले बलन कोई सर ना चुकाने का अजन दोहरा रहा है कोई मूदी के खिलाफ नारे लगा रहा है यूवलवला कम होने के बजाए बढ़ता ही जा रहा है शंकर ने चेल के बाहर खरों से उठाए गए नौचवानों से मिलने आये वालिदें से मुलाकात की बेटा कैद होने के बावचूद आसादी आसादी पुकाती मा के होसले को भी खूब दाती भारती सहाफी के मताबक कश्मीरियों को सिर्फ और सिर्फ आसादी ही कुबूल है अगर भारत ये समझता है कि तहरीक को दबा लेगा तो ये उसकी भूल है न्यू यूर्क में अक्वाम मुतहिदा हैटकॉर्टर्स के सामने कश्मीरिय आवाम से एक चहती के लिए बड़ा मुझाहरा हुआ जिसकी गयादत वजीर आसम आसाद कश्मीर राजा फारुक हैदर ने की मजीद बता रहे हैं मुआविस असस सिदी की जी गुश्ता तीन अफ़ते से कोई दिन और कोई लमा ऐसा नहीं गुदरा जब दुनिया की हुरियत पसंद आवाम कश्मीर और कश्मीरियों के लिए आवाद बलंदना कर रहे हूं और दुनिया में हर जगा मुदार हो रहे हूँ आज मैं यहां कड़ाओं अक्वाम मुटछा के सामने जहां बहुत बड़ी तादाद में लोग मुझूद है और यह मुझारा हूंगे और उसके साथ मूदी के आमत में मुझारा हूँगा जिसमें हजारों अफराज शर्कत क मोbird को अपना करदार चाहए और यहां मूदी को दह्सत teas अबीं के लिए और खुशिच की जा रही है है ET गया है कि ये पहला मुझारा नहीं बलके मदीद मुझारे होंगे जी मकबूजा कश्मीर की तश्वीशनाक सुरतेहाल ने आलमी रहनुमाओ के जमीर को जंच होड़ दिया कई एक ने खुलकर इजहार तो किया मगर कोई खास इकदामात नहीं उठाए मसला कश्मीर पर आलमी रहनुमाओ के रद्धे अमल पर नज़र डालेते हैं इस रिपोर्ट में कश्मीर में जारी भारती जल्म औ बर्बरियत की दास्तान मकबूजा वादी में भारती मजालिम ने आलमी रहनुमाओ के जमीर को जंच होड़ कर रख दिया कई रहनुमाओं ने खामोशी तोड़ दी मगर खातिर खाह इकदामाद ना उठाए गए तर्की सदर डानल्ड ट्रम्प ने आतिराफ किया कि मसला कश्मीर काफी अरसे से चला आ रहा है तर्क सदर ने भी वादी की सुरतिहाल पर अपने खदिशात का इजहार किया इरानी सदर हसन रोहानी ने कहा कश्मीरी मुसल्मानों को अपने खानूनी हुकुक इस्तेमाल करने चाहिए ताके वो अम्न की जिन्दगी गुजार सके मलेशियन सदर महतीर मुहमद और जेर्मन चांसलर ने भी मसला कश्मीर पर गहरी नजर रखने की बात की चीनी वजीर खाज़ा वांगी ने कहा कि यक तरफा एकदामाद कश्मीर की सुरत हाल को मजीद पेचीदा बना देंगे अकवाम मुतहिदा की गुजश्टा बरस की रिपोर्ट के मताबिक भारती फोर्सिस को ऐसे अख्तियारात दिये गए हैं जिन से कश्मीर में इनसानी हुकूक की खिलाफ वर्जी होती है जबकि कश्मीरियों की नसल कुशी बाकाइदा एक प्लैन के तहत हो रही है पाकिस्तानी नयाद बरतानी बॉकसर आमिर खान ने कंट्रोल लाइन और आसाद कश्मीर के दोरे का ऐलान कर दिया विजियो पैगाम में कहा कि मकबुसा कश्मीर में बहुत स्यादा मसाइल है मासूम लोगों को शहीद और सख्मी किया चा रहा है कश्मीरियों की नसल कुशी और एक्वाम मुतहिदा की करारतातों की खिलाफ वर्जी पर आवास उठाएंगे Obisfाष़ ये लिचलाति और सुप्राओ भास लाइडा की इन की में पाकिस्तरा अवाश्मी कोश्मीर लाकिस्मार की का it अवाइ हूज कि न्य outta लांवाटम वापिसमार्स और से संथ dov दन eyes how to आ Moses कश्मीर होफ़ले वी गोई देर और विजिटिंग और आमरेकाम फांडेशन वीजिए आपकिस्तान कश्मीर आपकिस्तान कश्मीर स्पीकर कवमी असमली असत कैसर का कहना है कि भारत मकबूजावादी को हजम नहीं कर सकेगा कश्मीर भारत की तबाही और बर्बादी का सबब बनेगा जबके वजीर आला खेबर पक्तुनखा महमूद खान ये कह रहे हैं कि जस दिन जिहाद का ऐलान हुआ मैं सिपाह सालार बनकर कश्मीर जाओंगा वो सौाबी में तकरीब से खिताब कर रहे थे पूरी पाकिस्तानी कौम कश्मीरी उपायों के साथ हम इंडिया को ये बावर कराना चाहते हैं कि ये कश्मीर आप हजम नहीं कर सकेंगे ये आपकी बर्बादी और आपकी तबाही का बाइस बनेगा इन्शालला ताला कश्मीर का इशू मैं आपसे वादा करता हूँ जिस दिन जिहाद का ऐलान हुआ मैं सिपसालार बनके आप लोगे से आगे हूँगा आप मेरे पीछे हूँगे इन्शालला आप कश्मीर को फटा करेंगे भारत में आज़ादी इसहार राए पर पाबंदी के बाद से घुटन का माहौल इसकदर बढ़ चुका है कि किराला से तालुक रखने वाले बिरोक्रेट ने स्टीफा दी दिया इंडियन सिविल सर्विसे से तालुक रखने वाले कनन गोपी नाथ का कहना है कि मुल्क भर में आवाम के बुनियादी हुकूग की पामाली की चा रही है मगर हमें आवास उठाने की अजास्त नहीं इस तीफा दे कर अपनी आवास वापिस लेना चाहता हूँ भारती बिरोक्रेट का कहना था कि मेरे बस में होता तो अख़बार के सरवर्ग पर मकबूजा कश्मीर की सुरतहाल शपआ देता आपको अपडेट करें कि चेरिमन सेनेट सादिक संजरानी ने मुतहिद आरब अमारात का दौरा मनसूख कर दिया है ये दौरा भारती वजीर आजम के दौरे के पसमन्जर में मनसूख किया सेनेट सेकरिटेरियट की जानब से ऐसा बताया जा रहा है चेरिमन और पारलिमानी वफद को तैशुदा दौरे पर यूएई जाना था जबके अब ताज़तरीन खबरी आ रही है कि इस दौरे को चेरिमन सेनेट ने मनसूख कर दिया है भारती वजीर आजम नरिंदर मूदी मतहिदा अरब अमारात का दौरा कर रहे हैं और वहाँ जो ने प्रोटोकल दिया गया इस पर एक एहतिजाज की सूरत है चेरिमन सेनेट का वहाँ ना जाना और खास तोर पर ये तैशुदा दौरा था जिसमें ना सिर्मन सेनेट सादिक सिंजरानी ने जाना था बलके पारलिमानी वफ्द ने भी मतहिदा अरब अमारात की सर्जमीन पर जाना था और वहाँ वफूत की सता पर मुजाकरात होने थे मुआमलात तैप आने थे आमिर साइद अबासी हमारे साथ मौजूद है उनसे बात कर लेते हैं आमिर आप बताईएगा क्या तफसील है आपके पास आमिर साइद अबासी हमारे साथ मौजूद होंगे उनसे तफसील जानने की कोशिश भी करेंगे चेर्मन सेनेट सादिक संजरानी ने दोरा तैय था मुताहम अवराद के लिए वो मनसूख कर दिया गया है और ये पहले से तैय शुदा सरकारी दोरा था जिसे मनसूख करने का पैसला इस वज़े से किया गया क्योंकि भारती वजिराजम के हालिया दोरे के पसे मनजर में जो पैसला है वो चेमन सेलेक्ट है ही है और कर्फियू नाफिज है ऐसे मोके पर मतहदा अरब अमराद की तरफ से दोरा है वो पाकिस्तानी कोम और किश्मीरी माओं बेहनों और बजर्गों की दिलाजारी का सबब बनेगा इसलिए चेर्में सेनिट सादिक संजरानी ने अपना और पारलिमानी वक्त का जो हाल काल दिया गया है भारती वजिराजम को इसकी वज़ा से ये फैसला किया गया है चेर्में सेनिट की दरफ से के वो और उनका जो पारलिमानी वक्त है वो इन हालात में विजट नहीं करें मुताहदार अरब अमराद को और ये बाकाइदा कर दिया गया है मुताहदार अरब अ झाल झाल